नमस्कार दोस्तों में आपका बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर. यहां मैं आपके लिए लाता रहता हूँ ट्रेंडिंग बिजनेस आइडिया, सल्ट स्ट्रेटजी और केस स्टाडीज. जिससे कि आप प्रोटसाहित हो और अपना बिजनस शुरू करें निर्भर बने इसलिए मैं यहां पर आज उसी अध्याय में एक और वीडियो लेके आया हूँ. एक कमाल का बिजनेस आइडिया के साथ मैं हाजिर हूँ आप सब के समक्ष. तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर जिससे आप कोई वीडियो मिस ना करें. आज जो मैं आपसे बिजनेस डिसकस करने वाला हूँ वो बहुत ही कमाल का बिजनेस है। वो इसलिए क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे कंपनीज में बहुत सारे घरों में जिप्सम चैनल या सीलिंग चैनल का फ्रेम देखा कौन सा license लगेगा सारी जानकारी में आपको बताने वाला हूँ और कमाल की बात मैं अपने हर एक वीडियो में एक special चीज जरूर आपको बताता हूँ कि आपको sale कैसे करना है वो strategy क्या है कहाँ पर जाके आपको widget करे ताकि आपकी sales अच्छी हो तो पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो में तो अंत तक जरूर देखिएगा एक भी point अगर miss किया आपका loss हो सकता है तो आए सर्वप्रतम हम जान लेते हैं कि हमारी seats बनती कैसे है gypsum channel में total चार टाइप के channel रहते हैं पहला gypsum channel पटी, दूसरा gypsum intersection, तीसरा perimeter channel और last में gypsum wall angle ये चार channel manually उसे होती है gypsum frame में आईए हम जान लेते हैं कि gypsum channel बनती कैसे है, तो process ये रहा तो दोस्तों यह machine आपको अपनी screen पर नजर आ रही होगी जिसमें अभी आपको process दिखाया जा रहा है जो galvanized iron sheet है, further पूरा detail मिलेगा इस वीडियो में तो आप बिल्कुल भी परेशान न हो, आपको सारी detail मिलेंगी, license वगेरा से related भी machinery का आपको खरीदने का number दे दिया गया है description में अब वहाँ से खरीद सकते हैं या आप open market से भी machinery खरीद सकते हैं यहाँ पे दोस्तों आपको machine दिखाई दे रहा है, यह चार इन एक machine है जिसमें आप total चार चैनल एक ही machine में बना सकते हो आपको कोई roller या die change करनी की जरुरत नहीं पढ़ती है जिपसम की चार चैनल आपको एक ही machine में बन जाएगी यह यहाँ पर आप अभी देख रहे हो roller से seat pass हो रही है यह roller को जिपसम roller भी बोला जाता है इन्हें आपको fealer gauge की मदद से यहाँ पर set करना होता है fealer gauge जो होता है वो इन rollers के बीच में भरा जाता है जिससे आपको अंदाजा लग सके की आपका channel की थिकनेज कितनी रखनी है यह सारे rollers जो है यह profile देने के काम आते है यह machine पूरी automatic machine है जिसमें आपको कोईल ही चड़ा देनी है machine में automatic farming हो जाएगा और cutting भी अपने आप हो जाती है वैसे market में gypsum channel की लंबाई 8 feet और 12 feet running होती है जो इस machine में निकल जाएगा machine का roller आप देख रहे हो यह पूरा high speed material में बना रहता है इसको उपपर hodning किया जाता है ताकि machine के roll को 4 साल तक कोई damage न हो और cutting die का material WPS का रहेगा उसमें एक manual machine भी आता है जिसमें manpower की जरुरत जादा रहती है ये वीडियो में आप देख रहे हो वह 4 channel वाला machine है इसमें 3 channel वाला, 2 channel वाला और single channel वाला भी machine आता है अगर आपको machine खरीदनी है तो आप Guru Kripa Industries राजकोट से contact कर सकते हो उसका mobile number 960155559 है यहाँ पर जो machinery दिखाई जा रही है, इनके rate vary कर सकते हैं जो आपको वीडियो में बताए गए है इसलिए आपको मेरी उच्चित राय है कि आप दिये हुए number पर संपर्क कर ले जो number आपको description में दिये हुए है अब मैं यहाँ पर आपको बता दो कि आपका raw material क्या क्या होगा raw material आपका basically दो तरीके का होता है एक GI जिसको बोलते है galvanized iron इसमें क्या होता है जिनकी coating होती है seat पर तो वो silver color में चमकती रहती है और यह थोड़ी होती है rust resistance होती है मतलब इसमें junk आपका बहुत धीरे लगता है क्योंकि अगर आप यो iron की seat अगर डाल देंगे तो वहाँ पर dust के chances बहुत ज़्यादा बढ़ जाते है इसलिए color coating लगाई जाती है इसमें भी rust आएगा लेकिन जब तक जिनकी coating पर बनी रहेंगी तब तक नहीं आएगा तो यह इसकी durability 10 साल तक होती है यह material में दो type के grade रहते है एक prime material आता है जो Tata Company या जिंदाल या फिर S.R. का रहता है और दूसरा running material रहता है इसमें आपको signing थोड़ी कम रहती है यह China का material रहता है वह थोड़ा सस्ता मिलता है material की rate की बात करे तो अभी prime material का rate 65 रूपीज पर किलोग्राम के हिसाब से मिलता है अब आईए बात कर लेते हैं कि आपको area कितना जरूरत होगा क्योंकि यह ज़्यादा तर वीडियो में आपको नहीं बताया जाता है दोस्तों, मेरी आपको राय है कि आपके पास कम से कम 1000 square fit area जरूर हो क्योंकि आपको machine भी लगानी है और आपकी जो seat आपका मतलब finish goods है जो gypsum channel है उनको सुरू करने के लिए भी आपको space requirement होगी तो 1000 feet आपको area sufficient होगा अब आईए बात कर लेते हैं manpower की manpower आपको जो लगने वाली है, दो helper और एक आपको fitter type में आदमी चाहिए होगा जो machine का setting कर सके और machine को operate कर सके अगर आपके factory में overhead crane है तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं तो आपको manual crane का use करना पड़ेगा दूसरा जो आपको चीज बचती है जो मैं अपने हर वीडियो में एक special चीज बताता हूँ वो यह है कि आपको sale कहा करना है sale करने के लिए आपको government contract जो भी हो रहा होता है वहाँ आपको contact करना पड़ेगा दूसरा जो आपने seat dealer होते है और जितनी भी hardware की shop रहती है उनसे आप संपर्क कर लीजिए आप online भी अपना product sale कर सकते हैं आप बात कर लेते हैं important cheese जो की है profit आप अगर retail में gypsum channel बेचते हो तो 30% से 50% तक मुनाफ़ा कमाएंगे और यही पर अगर आप wholesale में बेचते हैं यानि कि किसी dealers को बेचते हैं तो आप 20% से लेकर के 25% तक मुनाफ़ा कमापाएंगे अब machinery investment की बात कर लेते हैं जो machinery मैंने आपको दिखाए है वो पूरी automatic machine है और वहाँ आपको 8 से 9,50,000 रुपे मिलेगी आप इसमें और हलकी machine आती है जिसमें थोड़ा manual type का होता है वो machine भी आप purchase कर सकते हैं वहाँ आपको 7 लाख investment करना होगा अगर आपको single channel वाला machine चाहिए तो वो आपको 4 लाख 50,000 में भी मिल जाएगा अगर आपके पास अच्छी पूंजी है तो ये business बहुत ही कमाल का business होने वाला है तो अब बात कर लेते हैं license की इसकी दोस्तो license के लिए आपको एक मात्र लेना होगा GST license GST license लेकर के आप शुरू कर सकते हैं initial level पे उसके बाद आपको और भी registration कराने पढ़ेगे जैसे NOC वगेरा जो नगर निगम से लेनी होता वो सारा कुछ आपको लेना पढ़ेगा अब आपको machine कहां से purchase करनी है आपके लिए पूरा market खुला हुआ है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि अच्छी machine मिले तो आपको link मिल जाएगा description में वहाँ से आप machine purchase कर सकते हैं मैंने link description पर दे दिया है contact number भी दिया machine dealer का तो सारी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगी तो दोस्तों आप इस business में बहुत ही अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो दोस्तों comment box में बताए कैसी लगी आपको हमारी यह वीडियो और आपको ये वीडियो पसंद आया है तो like कीजिए share कीजिए अपने दोस्तों के साथ